Here is the start of a new series. Yeah, I am going to start my survival and I know आप लोगों ने ये वीडियो देखी होगी। सो, इस वीडियो में मैंने अपनी Survival को स्टार्ट तो किया था बट uh, मैं उसको कंटिन्यू कर नहीं पाया था किसी रीज़न की वजह से। बट uh, इस वाली वीडियो से जो मैं Survival स्टार्ट करूँगा उसको मैं यहाँ पे कंटिन्यू करने वाला हूँ। बट उसके लिए एक शर्त है, आप लोगों को इस वीडियो पे 25 लाइक्स कंप्लीट कराने होंगे। अगर 25 लाइक्स कंप्लीट हो जाते सो इसका नेक्स्ट पार्ट उसी टाइम पे आ जाएगा। सो 25 लाइक्स करा देना and let's go into the video. Start करते हैं अपनी जर्नी को। तो इस वर्ल्ड का नाम मैं यहाँ पे रखूँगा स्टार कोमा एस गैलेक्सी, या स्टार गैलेक्सी इसका नाम होगा। एंड स्टार्ट करते हैं यहाँ पे इस वर्ल्ड को। सो, मैं यहाँ पे अपने वर्ल्ड में स्पॉन हो चुका हूँ एंड देख सकते हो आसपास कितना प्लेन एरिया है यहाँ पे स्पॉन की। सो, यहाँ पे ही मैं अपना बेस बनाने वाला हूँ एंड uh, यहाँ पे बेसिक ग्राइंडिंग कर लेते हैं, यहाँ पे ट्री कट कर लेते हैं। सो, इन प्लैंक से बना लेते हैं यहाँ पे एक क्राफ्टिंग टेबल एंड उसमें बना लेते हैं एक वुड की पिकैक्स एंड स्टोन माइन कर लेते हैं। सो, इस स्टोन से यहाँ पे थोड़े अपने बेसिक टूल्स बना लेता हूँ जो कि है sword, axe and pickaxe. And in basic tool से यहाँ पे जो है मैं थोड़ा खाना कलेक्ट कर लेता हूँ आसपास से। तो अब मैं यहाँ पे फर्नेस बना लेता हूँ एंड इन फर्नेस में यहाँ पे खाना स्मेल्ट कर लेता हूँ। सो, खाना तो यहाँ पे स्मेल्ट हो चुका है एंड यहाँ पे जो इन्वेंट्री भी सॉर्ट आउट हो चुकी है। सो, चलते हैं एक विलेज ढूंढने एंड जिनको भी नहीं पता ये जो है मेरी फर्स्ट वीडियो का सीड है। सो, मुझे पता है यहाँ पे विलेज कहाँ पे होगा। So here I am in the village and village में यहाँ पे जो जो भी सामान मुझे मिलता है सो, उसको मैं यहाँ पे लूटने वाला हूँ। मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं छोड़ूंगा। यहाँ पे बेड कलेक्ट कर लेते हैं नाइट सर्वाइव करने के लिए। एंड मुझे यहाँ पे एक कोल की वेन दिखी, सो थोड़ा बहुत यहाँ पे कोल भी कलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे नाइट भी हो चुकी है, सो बेड लगाते हैं एंड सो जाते हैं। गुड मॉर्निंग गाइस, यहाँ पे जो है हमने फर्स्ट नाइट अपने Minecraft वर्ल्ड की सर्वाइव कर ली है। एंड यहाँ पे जो है थोड़े बहुत क्रॉप्स हैं उनको भी मैं यहाँ पे कलेक्ट कर लेता हूँ। एंड ऑल्सो यहाँ पे जितने भी मुझे पंपकिन मिलने वाले हैं उन सभी पंपकिन को मैं यहाँ पे कलेक्ट कर लेता हूँ। पूरा विलेज खाली करके जाऊँगा, यहाँ कुछ भी नहीं छोड़ूँ मैं। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ कलेक्ट कर लिया है एंड चलते हैं यहाँ पे स्पॉन पे अपना टेम्परेरी बेस बनाने के लिए। बट वेट, मैं यहाँ पे अपना बेड तो भूल ही गया। एंड यहाँ पे नाइट भी हो चुकी है, सो विलेज में यहाँ पे सो के चलते हैं।
तो सब कुछ कलेक्ट करके मैं आ चुका हूँ यहाँ पे स्पॉन पे एंड यहाँ देख सकते हो कितना फ्लैट एरिया है। सो, यहाँ पे बेस बनाना एकदम बेस्ट होगा एंड यहाँ पे अपने फार्म्स हो जाएंगे एंड यहाँ मैं अपना बेस सेटअप कर लेता हूँ। सो, यहाँ पे मेरे पास टोटल छः चेस्ट है। सो, इससे तीन डबल चेस्ट बन जाएगी एंड तीनों डबल चेस्ट मैं यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ। एंड ये मेरा लाइक टेम्परेरी बेस होने वाला है क्योंकि इस एपिसोड में मैं जो है अपना पूरा एक बढ़िया सा हाउस नहीं बना सकता। सो, इस वाले में मैं केवल टेम्परेरी हाउस बना रहा हूँ। बाकी सेकंड या थर्ड एपिसोड तक मैं जो है अपना एक अच्छा सा हाउस बना लूँगा। एंड यहाँ पे मैंने जो फर्नेसेस वगैरह सब प्लेस कर दिए, क्राफ्टिंग टेबल वगैरह, क्योंकि इन्वेंट्री में एक क्राफ्टिंग टेबल इनफ होता है। सो, ये प्लेस हो गए। एंड यहाँ पे मैं जो है अपने इन चेस्टों में सारा जो फालतू का सामान है या फिर कोई काम का सामान है जो मेरा अभी चाहिए नहीं, वो मैं इसमें चेस्ट में प्लेस कर देता हूँ। सो, अब मैं अपनी वाटर बकेट में यहाँ पे पानी भर के ले आता हूँ जिससे कि मैं एक इनफाइनाइट वाटर सोर्स बना सकूँ। एंड लेट्स गो, यहाँ पे वाटर कलेक्ट हो चुका है। सो, यहाँ पे मैं अपना इनफाइनाइट वाटर सोर्स बनाऊंगा। लाइक like, मुझे कुछ नहीं करना, जस्ट यहाँ पे दोनों कॉर्नर्स पे यहाँ पे वाटर डालना है एंड उससे एक इनफाइनाइट वाटर सोर्स बनेगा। एंड यहाँ पे मुझे दो हॉर्स दिखे तो देखते हैं क्या इनकी थर्टीन टू फोर्टीन हर्ट्स है। अगर हुए तो ये टेम कर लूँगा मैं, बट इसके तो नहीं है। सो इसको तो मैं मार देता हूँ। एंड नेक्स्ट वाले के देखते हैं क्या उसके यहाँ पे थर्टीन या फोर्टीन हर्ट्स है। सो इसके भी नहीं है। सो, मैंने अपनी यहाँ पे सेकंड बकेट में भी पानी ले लिया है। सो, लेके चलते हैं इसको अपने इनफाइनाइट वाटर सोर्स पे। एंड रास्ते में मुझे एक हॉर्स दिखा है। सो देखते हैं इसके थर्टीन या फोर्टीन हर्ट्स है क्या। एंड भाई इसके फिफ्टीन हर्ट्स है सीरियसली। एंड फर्स्ट अटेम्प्ट में टेम हो गया ये, लाइक मस्त है यार। एंड ये मेरा पहला पेट होने वाला है इस वर्ल्ड का। सो, मैं इसको लास्ट तक रखने वाला हूँ। तो इसके लिए अपना जो सैडल पड़ा है चेस्ट में उसको लेके आते हैं। सो, इसको मैं यहाँ पे सैडल पहना देता हूँ एंड लेके चलता हूँ इसको अपने टेम्परेरी बेस के पास। सो, इसको मैं अपने बेस के पास लेके आ चुका हूँ। एंड यहाँ पे जो है मुझे इसको एक गड्ढे के अंदर रखना होगा क्योंकि अभी मेरे पास एक लीड नहीं है। बट जैसे मुझे एक ट्रेडर दिखेगा सो एक लीड लेके उससे मैं जो है इसको लीड से ऊपर किसी फेंस पे बांध दूंगा। बट फिलहाल इसे ये रखना पड़ेगा। एंड I promise इसके लिए एक मस्त सा बेस में आने वाले एपिसोड में बनाने वाला हूँ। सो, ये सब तो होता रहेगा, बट अब आते हैं अपने मेन काम पे जो कि है कुछ फार्म्स वगैरह बनाना। सो, छोटे छोटे फार्म से बनाऊंगा अभी तो। नेक्स्ट एपिसोड्स जो आएंगे उनमें एकदम मैसिव मैसिव एकदम बड़े बड़े बहुत एफिशिएंट फार्म बनाने वाला हूँ। सो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। And like first of all मैं यहाँ पे बनाने वाला हूँ sugarcane farm. सो उसके लिए यहाँ पे मैं टेन बनाऊँगा, लाइक टेन रोज़ बनाऊँगा एट एट ब्लॉक्स की। सो यहाँ पे फटाफट से डिग कर लेता हूँ। सो, मैं मिलता हूँ आपसे सारी टेन रोज़ डिग करने के बाद। सो टेन रोज़ तो यहाँ पे डिग हो चुकी है एंड अब बारी आती है इनके अंदर पानी डालने की।
सो, पानी यहाँ पे डल चुका है एंड अब जो है यहाँ पे मैं डर्ट कलेक्ट कर लेता हूँ एंड फिर यहाँ पे शुगर केन को जो है प्लांट कर देता हूँ। बट मेरे पास यहाँ पे थोड़ी शुगर केन की कमी होने वाली है बट कोई ना, इसको तोड़ तोड़ के यहाँ पे मैं ग्रो कर दूंगा। सो, सारे शुगर केन यहाँ पे प्लांट हो चुके हैं एंड अब बारी आती है एक crop farm की। सो crop farm के लिए यहाँ पे ये वाला एरिया बेस्ड होगा। सो, यहाँ पे जो है मैं पानी डाल देता हूँ एंड इसके फोर बाय फोर के एरिया में जो है मैं यहाँ पे होई कर देता हूँ, जिससे कि जो है यहाँ पे क्रॉप मैं उगा सकूँ। एंड पूरे एरिया में यहाँ पे होई करने के बाद मैं आपसे मिलता हूँ दो मिनट के अंदर। सो, पूरे एरिया में यहाँ पे होई हो चुकी है एंड यहाँ पे जो है अब मुझे क्रॉप्स एंड सीड्स लगाने हैं। सो लेके आता हूँ एंड यहाँ पे जो है मैं सारे इन क्रॉप्स एंड सीड्स को लगा देता हूँ। सो, लग चुके हैं सारे एंड अब बारी आती है यहाँ पे एक एनिमल बार्न बनाने की। सो, उसके लिए बेसिकली मैं एक फेंसिंग करने वाला हूँ। सो डिफॉरेस्टेशन करना पड़ेगा। Let's go. So deforestation करने के बाद तुम्हारा भाई यहाँ पे आ चुका है फेंस एंड फेंस गेट बनाने। सो बन चुके हैं एंड इनको यहाँ पे मैं जो है प्लेस कर देता हूँ। सो फेंसिंग तो हो चुकी है एंड इनके अंदर जो मैं एनिमल भी जादू से लेकर आ चुका हूँ। लाइक कोई जादू वादू नहीं है बट काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी थी एंड काफ़ी बोरिंग पार्ट था। सो इसको मैंने कट कर दिया। एंड इस वीडियो में हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस किया है। लाइक यहाँ देख सकते हो एनिमल बार्न एंड यहाँ पे crop farm and sugar cane farm. So तीन तीन फार्म हो गए एंड देख सकते हो ये जो शुगर केन इस तरह से ग्रो होता है। सो इसको मैं काट के यहाँ पे वापस से ग्रो कर देता हूँ एंड काफ़ी ज़्यादा मैंने कर दिया है एंड ऑफलाइन में इसको यहाँ पे और भी ज़्यादा लास्ट तक कर दूंगा। So that's it for the today's video and comments में बताना कि ये वाला Survival एपिसोड आप लोगों को कैसा लगा एंड अगर अच्छा लगा हो सो लाइक कर देना। 25 लाइक्स का एम है, सो कर देना नेक्स्ट पार्ट के लिए एंड मिलेंगे ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।